bijiye vyanjakon ka jod. इस वीडियो में आप बीजीय व्यंजकों का जोड़ सीखेंगे। ये भाग एक है, इसमें एकपदीय व्यंजकों का जोड़ आपको सिखाया जाएगा। तो प्रश्न दिया गया है कि योग ज्ञात कीजिए। यहाँ ये सब A B C D E F करके यहाँ प्रश्न दिए गए हैं, इनका आपको योग करना है। तो योग का कुछ नियम है दोस्तों, योग के आप इन दो नियमों को याद कर लीजिए। जब सजातीय पद होंगे तभी वो आपस में जुड़ेंगे और विजातीय पद होंगे तो उनके बीच में सिर्फ जोड़ का चिन्ह आ जाएगा। तो इन दो बातों को आपको ध्यान में रखना है कि सजातीय पद ही आपस में जुड़ते हैं, जबकि विजातीय पद के बीच सिर्फ जोड़ का चिन्ह आ जाएगा। तो आइए यहाँ शुरू करते हैं। तो ए, ए में है दो एक्स और छः एक्स, इन दोनों का योग करना है। तो देखिए दोनों सजातीय हैं। कैसे पहचाना जाता है सजातीय? देखिए इसका बीजीय गुणनखंड, इसमें अक्षर देखिए आप x और इसमें भी x हैं, यानी ये दोनों सजातीय हैं, एक जैसे इनमें हैं। देखिए ये संख्यात्मक जो गुणांक दो है और ये छः है, इससे मतलब नहीं है, सिर्फ हमें यहाँ बीज से मतलब है, इन अक्षरों से मतलब है। अगर ये समान हैं तो ये क्या है, दोनों सजातीय हैं। तो देखिए यहाँ सजातीय हैं, तो दो एक्स प्लस छः एक्स। अब क्या होगा, दो और छः जोड़ देंगे, दो और छः कितना होता है, आठ होता है, तो बराबर हो जाएगा आठ और एक्स, यानी दो एक्स और छः एक्स मिलकर के कितने हो जाएंगे, आठ एक्स हो जाएंगे। अब दूसरा प्रश्न बी, आठ एक्स प्लस थ्री वाई, तो आठ एक्स प्लस थ्री वाई। अब देखिए यहाँ दोनों विजातीय पद हैं, इसमें x है और इसमें y है, तो ये दोनों आपस में नहीं जुड़ेंगे, सिर्फ इनके बीच ये जोड़ का चिन्ह आ जाएगा। तो इतना ही लिखा जा सकता है, अब इससे ज़्यादा सरल नहीं किया जा सकता है। जैसे आपसे ये पूछा जाए कि एक आम और तीन आम मिलकर के कितने आम हो जाएंगे, तो आप कहेंगे चार आम। लेकिन अगर आपसे ये पूछा जाए कि एक आम और दो सेब मिलकर के कितने हो जाएंगे, तो कुल मिलाकर आप उसको जोड़ नहीं सकते हैं। आपको ये बताना होगा कि एक आम प्लस दो सेब। तो उसी तरह से अगर विजातीय हैं तो वो आपस में नहीं जुड़ते हैं और सजातीय होते हैं तो आपस में जुड़ जाते हैं। आइए अगला उदाहरण, थ्री ए स्क्वायर, पाँच ए स्क्वायर और माइनस दो ए स्क्वायर, इन सबको जोड़ना है। तो चलिए थ्री ए स्क्वायर प्लस पाँच ए स्क्वायर प्लस ये वाला पद, तो ये माइनस में है तो यहाँ ब्रैकेट लगाना पड़ेगा, माइनस दो ए स्क्वायर। लगातार जब दो चिन्ह आ जाते हैं तो वहाँ ब्रैकेट लगाना पड़ता है। अब यहाँ सबसे पहले ब्रैकेट खोलेंगे, ब्रैकेट को हटाएंगे, तो थ्री ए स्क्वायर प्लस पाँच ए स्क्वायर, और प्लस से जब ब्रैकेट खोलेंगे, यहाँ ब्रैकेट को हटाएंगे तो गुणा का चिन्ह होता है, तो प्लस गुणे माइनस, चिन्हों का गुणा आप जानते होंगे, प्लस गुणे माइनस बराबर क्या होगा, माइनस होगा। देखिए समान चिन्हों का गुणा क्या होता है, धनात्मक होता है, और असमान चिन्हों का गुणा माइनस होता है। यानी प्लस गुणे प्लस तो प्लस होगा, माइनस गुणे माइनस भी प्लस होगा, और यदि असमान चिन्ह है प्लस और माइनस का गुणा करेंगे तो माइनस आएगा। तो यहाँ क्या हो जाएगा, प्लस गुणे माइनस बराबर माइनस दो ए स्क्वायर। अब यहाँ हल करिए, ये सभी सजातीय हैं आपस में जुड़ेंगे। अब देखिए तीन और पाँच कितना होता है, आठ, और आठ में से ये माइनस दो, तो आठ माइनस दो बराबर कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। तो यहाँ छः ए स्क्वायर। तो आप समझ गए होंगे। अब आइए अगला उदाहरण, पाँच एक्स वाई, दो एक्स वाई और सात एक्स स्क्वायर वाई। तो पाँच एक्स वाई प्लस दो एक्स वाई, तीसरा पद जो है सात एक्स स्क्वायर वाई। अब यहाँ देखिए ये दोनों तो सजातीय हैं, देखिए एक्स वाई, इसमें भी एक्स वाई, लेकिन ये विजातीय है, यह एक्स स्क्वायर वाई है तो ये विजातीय है, तो ये दोनों तो आपस में जुड़ जाएंगे, सजातीय जो हैं आपस में जुड़ेंगे, तो क्या हो जाएगा, पाँच और दो सात, सात एक्स वाई, और जो विजातीय है वो प्लस के चिन्ह द्वारा यहीं पे लिख दिया जाएगा सात एक्स स्क्वायर वाई। तो ये है आपका उत्तर। अब चलिए अगला उदाहरण, चार एम एन माइनस आठ M N M N M N square. तो चलिए शुरू करते हैं, चार एम एन प्लस ये माइनस आठ एम एन है, ब्रैकेट हमने लगा दिया, डबल चिन्ह आ गए यहाँ पे, इसलिए plus M N plus M N square. अब यहाँ ब्रैकेट हटाएंगे, थोड़ा जगह कम है दोस्तों, तो फोर एम एन प्लस और माइनस का गुणा माइनस हो जाएगा, आठ एम एन और ये हो जाएगा प्लस एम एन। थोड़ा आपको नहीं दिख रहा होगा, यहाँ एम एन लिखा हुआ है, प्लस एम एन स्क्वायर, ये वाला यहाँ पे लिख दिया हमने।
अब इन सब का जब जोड़ेंगे तो सजातीय इसमें कौन है, ये चार एम एन माइनस आठ M N plus M N. तो देखिए चार माइनस आठ प्लस एक, इन सबको जोड़ेंगे तो चार और एक तो जुड़ेगा, पाँच हो जाएगा, और पाँच माइनस आठ, तो पाँच और माइनस आठ बराबर क्या होगा, यहाँ पे हम दिखा दे रहे हैं पाँच माइनस आठ, तो पाँच में से आठ घटेगा नहीं, लेकिन आप अगर पूर्णांक का घटाव पढ़े होंगे तो आप जानते होंगे कि पाँच में से आठ जब घटाएंगे तो माइनस तीन बचेगा। ये पूर्णांक का जोड़ घटाव जो है पाठ उसमें आपको सिखाया गया होगा, तो माइनस तीन होता है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, माइनस तीन आ जाएगा, तो बराबर minus three M N plus, देखिए ये विजातीय था, एम एन स्क्वायर जो था विजातीय था, तो ये जुड़ेगा नहीं, इसमें प्लस का चिन्ह लगा करके ऐसे छोड़ दे रहे हैं, तो एम एन स्क्वायर। आइए अब अगला उदाहरण देखते हैं, दस ए एक्स, तो यहाँ पे हम शुरू करते हैं दोस्तों, यहाँ थोड़ा सा जगह कम है। दस ए एक्स प्लस दो एक्स ए प्लस ये माइनस है दो x A plus three B x. अब ब्रैकेट सबसे पहले यहाँ पे खोलेंगे, तो दस ए एक्स प्लस दो एक्स ए प्लस और माइनस का गुणा हो जाएगा तो होगा माइनस दो x A plus three B x. अब इसमें सजातीय कौन है, देखिए A X, A X, X A या ए एक्स बात एक है, और ये वाला, और ये विजातीय है, तो यही तीनों जो शुरुआत के जो तीनों पद हैं यही आपस में जुड़ेंगे। तो देखिए यहाँ पे दो एक्स ए और दो एक्स ए ये आपस में कट जाएंगे, अरे दो एक्स ए प्लस है और ये माइनस है, तो कुल मिलाकर घट जाएंगे या कट जाएंगे, बात एक है, तो घटाएंगे तो जीरो हो जाएगा, तो चलिए काट ही दें। अब क्या बचा, दस ए एक्स और प्लस थ्री बी एक्स, तो ये दोनों विजातीय हैं तो ये आपस में नहीं जुड़ेंगे, तो सिर्फ इनके बीच योग का चिन्ह आ जाएगा। तो बराबर, चलिए यहाँ भी बराबर लगा दें, क्या हो जाएगा, दस ए एक्स, दस ए एक्स प्लस ये वाला थ्री बी एक्स। तो इसी तरह से दोस्तों एक पदीय व्यंजकों का जोड़ किया जाता है। तो मुझे आशा है कि मेरा ये वीडियो आपके समझ में आया होगा, आपको पसंद आया होगा। आप लाइक करिए, शेयर करिए, हमारे चैनल GYAN KA SAGAR को सब्सक्राइब करिए। हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। इसी के साथ कहते हैं जय हिंद, जय भारत।